हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel math with Manoj, जहां पर मैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए आपको मैथ की प्रिपरेशन करवाता हूं। आज हम बात करेंगे SSC CGL 2021 और CHSL 2021 के बारे में। और ये एक बहुत ही अच्छा मौका है अभी ट्वेल्थ पास बच्चों के लिए कि वो आप लोग CHSL के फॉर्म अप्लाई करें और लगभग आप लोगों के पास तीन से चार मंथ है तैयारी करने के लिए, जो एग्जाम को क्रैक करने के लिए इनफ है। CHSL के फॉर्म आए हुए हैं, जो भी ट्वेल्थ पास बच्चे हैं तो वो फॉर्म ज़रूर फिल कर लें भाई और अपनी तैयारी स्टार्ट करें। और आज हम बात करेंगे कि cgl या CHSL के लिए आपकी क्या STRATEGY होनी चाहिए ताकि आप लोग फर्स्ट अटैम्प्ट में एग्जाम को क्लियर कर सकें। इसके साथ साथ जो भी नए बच्चे चैनल पर आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर।
तो यदि
SSC के exam pattern की बात करें हम तो पुराने बच्चों को पता है SSC का exam pattern, नए बच्चों के लिए मैं फिर भी एक बार बता देता हूँ भाई। आपका एग्जाम जो है SSC CGL हो या CHSL हो, दोनों सेम ही होते हैं भाई और लेवल में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता। तो इसका चार सेक्शन में आपका एग्जाम बंटा होता है भाई, रीजनिंग, जीएस, मैथ और इंग्लिश। जो नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं हर एक सेक्शन से 25 क्वेश्चन आप लोगों के पास आएंगे, यानी कि आप लोगों के पास टोटल 100 क्वेश्चन होंगे एग्जाम के अंदर। और प्रति एक सेक्शन के लिए जो मार्क्स हैं वो है 50, यानी कि हर एक क्वेश्चन आप लोगों के पास दो नंबर के लिए आएगा। तो हर एक सेक्शन कितने का हो गया, 50 नंबर का, और पूरा एग्जाम कितने नंबर का हो गया, 200 नंबर का। उसके बाद जो है आप लोगों का टाइम, आपको ये पूरा एग्जाम सोल्व करने के लिए 60 मिनट मिलते हैं, यानी कि एक घंटा। और जो नेगेटिव मार्किंग है SSC के अंदर नेगेटिव मार्किंग होती है कितनी, 0.25, यानी कि वन बाई फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग होती है। नहीं, चार गलत क्वेश्चन के साथ आपका एक सही क्वेश्चन भी कट हो जाएगा। तो exam pattern हमने देख लिया भाई। अब हम बात करेंगे इसके study plan और इसकी best books के लिए कि कौन सी बुक है जो आप लोगों को प्रेफर करनी चाहिए और किस प्रकार से आपको पढ़ाई करनी चाहिए, STRATEGY क्या होनी चाहिए भी, कैसे आप लोगों को तैयारी करनी है।
तो आप
जैसे कि पहला सेक्शन था अपना रीजनिंग। रीजनिंग के लिए आपको कोई अलग से बुक वगैरह लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपने कहीं से भी बेसिक रीजनिंग पढ़ रखी है तो उसके लिए सिर्फ आप लोगों को करना क्या है कि प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप लोगों को कहीं से भी किसी भी साइट से डाउनलोड कर लेने हैं, उनको पीडीएफ में प्रिंट करवा लेना है और सिर्फ वही प्रैक्टिस करने हैं। SSC में बहुत हाई लेवल की रीजनिंग नहीं आती भाई, जैसे बैंकिंग में पजल वगैरह आती है तो वो सब नहीं आता। सिर्फ आप लोगों को क्या करना है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप लोगों को लगाने हैं, वो भी किसके, जो भी पीछे cgl CHSL के एग्जाम हुए हैं, सिर्फ इन्हीं के लगा लेना भाई। और 2017 से 17, 18, 19 और 20 वाले, ठीक है। ये चार साल के अगर आप प्रैक्टिस सेट लगा लेते हैं तो ये आप लोगों के मोर देन इनफ है। आप लोग चाहे तो सिर्फ लास्ट के तीन साल के प्रैक्टिस सेट लगा लेंगे तो वो भी आप लोगों के लिए काफ़ी है। सेकंड जो पोर्शन है वो है जीएस।
जीएस के अंदर करंट अफेयर भी, जीके भी बोल सकते हैं या करंट अफेयर। तो जीके के अंदर आते हैं 25 क्वेश्चन, जिसके अंदर से आते हैं 6 से 7 क्वेश्चन आते हैं करंट अफेयर्स के। और करंट अफेयर्स के लिए मेरे को आप लोगों के लिए बताने की कोई ज़रूरत नहीं है अभी, आप लोग यूट्यूब के किसी कोई अच्छे से चैनल से आप आराम से करंट अफेयर कर सकते हैं। मिनिमम छः मंथ की करंट अफेयर आप लोग अच्छे से तैयार कर लें और उसके पीछे के छः यानी कि पूरी एक साल की करंट अफेयर आपको तैयार करनी है। सबसे ज़्यादा ध्यान देना है लास्ट सिक्स मंथ के करंट अफेयर्स पर, ठीक है। और बात करें तो जीएस के लिए आप अगर आप बुक प्रेफर करना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि कोई बुक लें तो लूसेंट और एक है घटना चक्कर, इन दोनों बुक में से आप कोई भी एक बुक ले लीजिए, वो भी ऑब्जेक्टिव। और अपने एक बार नोट्स जहाँ से भी आप लोगों ने पहले जीएस को पढ़ा है वो पढ़ के उसके बाद बुक से प्रैक्टिस करें, तो इससे अलग आप लोगों को और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है भाई। मैथ के लिए आप लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है भाई, मैथ के लिए मैं वीडियो भी डाल रहा हूँ भाई, और बहुत सारे चैप्टर मैंने अपने चैनल पर कवर करवा दिए हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और सिर्फ इन्हीं क्वेश्चन को देख लें। उसके बाद सेम वही बात है अभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर आप लोगों को लगाने हैं। उसके साथ साथ जो पुराने स्टूडेंट है पहले से तैयारी कर रहे हैं भाई, वो वीक में एक से दो मॉक टेस्ट ज़रूर लगाते रहें भाई, जिससे आप लोगों का कॉन्फिडेंस और स्पीड दोनों इंक्रीज होगी। इंग्लिश की बात करते हैं भाई, तो इंग्लिश के लिए अगर आप लोगों को कोई बुक प्रेफर करनी है तो मैं सिर्फ दो बुक बताऊंगा, उनमें से कोई भी एक बुक आप ले लीजिए। एक है S P Bakshi, S P Bakshi author हैं, और दूसरी है इंग्लिश एक्यूमेन। ये गोपाल वर्मा सर की बुक है इंग्लिश एक्यूमेन, और ये S P Bakshi, S P Bakshi की ही बुक है, वैसे इसका नाम है जर्नल इंग्लिश। तो दोनों में से कोई एक बुक ले लीजिए, आपका काम इससे चल जाएगा अगर आप इस बुक को अच्छे से पढ़ लेते हैं। तो इनसे अलग कोई बुक या कोई अलग चीज़ करने की आप लोगों को ज़रूरत नहीं है, इतना मोर देन इनफ है। अगर आप इसे अच्छे से फॉलो कर लेते हैं और अच्छे से प्रैक्टिस कर लेते हैं तो मैं आप लोगों को गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आप 180 के आस अराउंड अपने मार्क्स लेके ज़रूर आएंगे भी एग्ज़ाम के अंदर। तो मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट. और जो भी नए बच्चे हैं चैनल पर और मैथ की प्रिपरेशन करना चाहते हैं किस, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, तो वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।